नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया अधर में लटक सकती है। Jharkhand सरकार ने सहायक अध्यापक के छब्बीस हज़ार एक पदों पर नियुक्ति निकाली है। हालांकि नियुक्ति प्रक्रिया पर पेंच फंसती दिख रही है। दरअसल इस नियुक्ति परीक्षा से वैसे दो लाख अभ्यर्थी वंचित रह जाएंगे जिन्होंने बीएड और डीएलएड की डिग्रियां तो हासिल की है, लेकिन उनके पास राज्य शिक्षक पात्रता नहीं है। वहीं सी टेट अभ्यर्थियों ने भी नियुक्ति प्रक्रिया के दायरे से उन्हें बाहर रखने का विरोध शुरू कर दिया है। दरअसल Jharkhand सरकार वर्ष 2016 के बाद से राज्य में जे टेट की परीक्षा की आयोजन नहीं करवा पाई। वहीं शिक्षक नियुक्ति के लिए आवेदन करने हेतु उसकी पात्रता जरूरी है। बता दें, राज्य भर में बीएड और डीएलएड डिग्रीधारी अभ्यर्थी सड़क पर उतर आए हैं। उनका कहना है कि यदि हमारे पास जे टेट की पात्रता नहीं है तो यह सरकार की गलती है, इसमें हमारा क्या दोष है। सरकार ने 2016 के बाद से जे टेट की परीक्षा नहीं ली। ऐसे में 2016 के बाद बीएड और डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी सहायक अध्यापक नियुक्ति प्रक्रिया से वंचित रह जाएंगे। यह सरासर अन्याय होगा। पलामू में घरेलू गैस फटने से 10 लोग जख्मी। Jharkhand से पलामू से इस वक्त की खबर निकल कर आ रही है। बता दें, यहाँ एक घरेलू गैस सिलेंडर ब्लास्ट होने से 10 लोग बुरी तरह से घायल हो गए, जिसमें 5 लोगों की हालात काफ़ी नाजुक बताई जा रही है। इन सभी को इलाज के लिए नज़दीकी अस्पताल में एडमिट करवाया गया। इस घटना के बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। दरअसल पलामू जिले में हरिहरगंज थाना क्षेत्र के अररुआ खुर्द में घरेलू गैस सिलेंडर फटने से 10 लोग जख्मी हो गए। जख्मी 10 लोगों में 5 की हालात काफ़ी गंभीर है। इन सभी को इलाज के लिए हरिहरगंज स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। वहीं गंभीर रूप से झुलसे लोगों को बेहतर इलाज के लिए एमएमसीएच रेफर कर दिया गया। हालांकि घटनास्थल बिहार के औरंगाबाद से करीब 25 किलोमीटर की दूरी पर है, जिस कारण कई जख्मी इलाज के लिए औरंगाबाद भी चले गए हैं। पश्चिमी सिंहभूम में नक्सलियों द्वारा लगाया गया आईडी ब्लास्ट, सीआरपीएफ के सहायक कमांडेंट घायल। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम के टोटो थाना क्षेत्र में नक्सलियों द्वारा लगाया गया आईडी में ब्लास्ट होने से सीआरपीएफ एक सौ संतानवे के सहायक कमांडेंट चंद्र प्रताप तिवारी घायल हो गए। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने सोमवार की दोपहर इसकी पुष्टि की है। बता दें कि पिछले एक हफ्ता में नक्सलियों के द्वारा मुठभेड़ और आईडी ब्लास्ट में सुरक्षा बल के 3 पदाधिकारी घायल हो चुके हैं। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कहा है कि हार्डकोर नक्सलियों के भ्रमण की सूचना पर कोल्हान के जंगल क्षेत्र के गोलकर थाना क्षेत्र में सुरक्षा बल के द्वारा अभियान चलाया जा रहा था। इसी दौरान टोटो थाना क्षेत्र के ग्राम पाटा तोरब के आसपास जंगली क्षेत्र में सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने की मंशा से लगाए गए आईडी बम में विस्फोट हो गया। इसमें सीआरपीएफ एक सौ संतानवे बटालियन के सहायक कमांडर चंद्र प्रताप तिवारी घायल हो गए।
बोकारो जिला स्तरीय सुब्रतो कप फुटबॉल टूर्नामेंट 25 जुलाई से। बोकारो जिला स्तरीय सुब्रतो कप फुटबॉल टूर्नामेंट की शुरुआत 25 जुलाई से होगी, जिसमें जिले के नौ प्रखंड के विजेता स्कूल की टीम भाग लेंगे। बता दें, टूर्नामेंट के अंडर चौदह आयु वर्ग के मुकाबले पंचानन राजबाला हाई स्कूल सतनपुर में व अंडर सत्रह बालक वर्ग के मुकाबले सेक्टर तीन ट्रेनिंग हॉस्टल मैदान में खेला जाएगा। वहीं अंडर सत्रह बालिका वर्ग का मैच सेक्रेट थ्री ट्रेनिंग मैदान में खेला जाएगा। वहीं 26 जुलाई को अंडर सत्रह बालक वर्ग का फाइनल मुकाबला सेक्रेट थ्री ट्रेनिंग हॉस्टल मैदान में खेला जाएगा। वहीं रॉयल स्पोर्टिंग क्लब सेक्टर आठ के तत्वावधान में 30 जुलाई से डीसी मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन का आयोजन plus two high school sector आठ मैदान में किया जाएगा। Jharkhand के 24 नए आईपीएस अधिकारियों को Cm Hemant ने लगाया बैच। Jharkhand के 24 डीएसपी के एसपी रैंक में प्रोन्नति मिली है। सोमवार को Jharkhand मंत्रालय में आयोजित पीपिंग सेरेमनी कार्यक्रम में 24 नवप्रोन्नत आईपीएस अधिकारियों को सीएम हेमंत सोरेन ने बैच लगाया। बता दें, इस दौरान मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, डीजीपी अजय कुमार, सीएम के सचिव विनय चौबे, गृह सचिव अविनाश कुमार समेत कई वरीय अधिकारी भी उपस्थित थे। धनबाद डीएवी स्कूल के प्रिंसिपल ने पीएम मोदी को लिखा पत्र। Jharkhand के धनबाद से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। बता दें, जिले के सिंदरी स्थित डीएवी पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल ने स्थानीय पुलिस और प्रशासन से निराश होकर देश के प्रधानमंत्री से मदद मांगी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पत्र भेजकर प्रिंसिपल ने स्कूल में पढ़ने वाले 1600 छात्रों का भविष्य बचाने की गुहार लगाई। डीएवी स्कूल के प्रिंसिपल आशुतोष सिंह ने पत्र में पीएम मोदी को इस बात से अवगत कराया है कि आसपास के 40 गांवों से स्कूल में आने वाले बच्चों की पढ़ाई में रुकावट पैदा की जा रही है। उन्होंने आरोप लगाया है कि जब चाहे तब असामाजिक तत्व, अतिक्रमणकारी और स्थानीय गुंडे स्कूल के कैंपस में घुस आते हैं। प्रिंसिपल ने स्थानीय प्रशासन, सांसद और विधायकों से गुहार लगाई, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। ऐसा लगता है कि उनकी इनमें कोई दिलचस्पी नहीं है और उन्होंने स्कूल के मुद्दे पर आंखें मूंद ली है। Jharkhand में कैंसर व किडनी ट्रांसप्लांट के मरीजों का इलाज लटका। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी उपचार योजना के तहत अस्पतालों के साथ किए गए एमओयू की अवधि समाप्त हो गई है। इस वजह से कैंसर व किडनी ट्रांसप्लांट के मरीजों का इलाज फिलहाल लटक गया है। इधर राज्य सरकार अस्पतालों के साथ नए सिरे से एमओयू करने से पहले स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर तैयार कर रही है। फिलहाल यह मामला वित्त विभाग के पास विचाराधीन है। बता दें, चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 में अब तक राज्य से कैंसर, किडनी ट्रांसप्लांट जैसी गंभीर बीमारी के इलाज के लिए स्वास्थ्य निदेशालय के पास तिरपन आवेदन आए हैं। इनमें मरीजों के इलाज के लिए 10 लाख की आर्थिक सहायता राशि प्रदान करने का आग्रह किया गया है।
Jharkhand के जेलों में इक्यासी फीसदी पद खाली। Jharkhand के जेलों में अधीक्षक से लेकर निचले स्तर तक के कर्मचारियों के इक्यासी फीसदी पद रिक्त हैं, जबकि जेलों में क्षमता से अधिक कैदी भी बंद हैं। वहीं विजिटर का दबाव भी है। ऐसे में जाहिर है कि जेलों में मैन पावर की कमी का असर यहाँ की अंदरूनी व्यवस्था पर पड़ रहा है। Jharkhand में कुल इकतीस जेल हैं। इनमें सात केंद्रीय कारा, वहीं सात जिला जेल और छह सब जेल और एक ओपन जेल हजारीबाग में भी शामिल है। इन जेलों के लिए अधीक्षक, कारापाल, सहायक कारापाल, लिपिक, मुख्य उच्च कक्षपाल, उच्च कक्षपाल, कक्षपाल पुरुष व कक्षपाल महिला के कुल इक्कीस सौ अस्सी पद स्वीकृत हैं, लेकिन इनमें से सत्रह सौ उनहत्तर पद खाली हैं। बता दें, अट्ठाईस जेलों में अधीक्षक के पद भी स्वीकृत हैं, पर बीस जेलों में यह पद खाली है। विश्व आदिवासी दिवस महोत्सव में शामिल हो सकते हैं बॉक्सर मैरी कॉम व दिलीप तिर्की। विश्व आदिवासी दिवस पर 9 और 10 अगस्त को Jharkhand आदिवासी महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। महोत्सव में देश भर के ट्राइबल सेलिब्रिटीज को आमंत्रित किया जा रहा है। जिन्हें आमंत्रण भेजा जा रहा है उनमें अंतर्राष्ट्रीय boxer Mary Kom, hockey India के अध्यक्ष दिलीप तिर्की, अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज कोमालिका बारी और फेमिना मिस इंडिया रिया तिर्की भी शामिल हैं। इसके अलावा यूथ आइकॉन भी आमंत्रित किए जाएंगे। महोत्सव के दौरान ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट की ओर से seminar, panel discussion, tribal film festival, tribal food festival और पेंटिंग एग्जीबिशन का आयोजन किया जाएगा। गुमला में वीडियो बना ब्लैकमेल करने वाला ऑपरेटर गिरफ्तार। एक युवती का अश्लील वीडियो व फोटो बनाकर ब्लैकमेल करने वाला शिक्षा विभाग में कार्यरत कंप्यूटर ऑपरेटर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। थाना प्रभारी शुभम कुमार ने बताया है कि प्रखंड अंतर्गत बीआरपी कार्यालय में कंप्यूटर ऑपरेटर के पद में कार्यरत विकास कुमार को शुक्रवार देर रात गिरफ्तार कर लिया गया। विकास कुमार पर गुमला जिले के चैनपुर थाना में एक युवती द्वारा अश्लील वीडियो व फोटो बनाकर वायरल करने का मामला दर्ज कराया गया था। गुमला की चैनपुर पुलिस ने शुक्रवार को हेरहंज पुलिस के सहयोग से छापेमारी अभियान चलाकर उसे गिरफ्तार कर अपने साथ ले गई है। मर्डर के बाद बाइक से लाश ठिकाने लगाने जा रहे दो लोग धराए। Jharkhand के कोडरमा से हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां बाइक से लाश ठिकाने लगाने जा रहे शख्स को पुलिस ने धर दबोचा है। उसका एक साथी भागने में कामयाब रहा। बताया जाता है कि युवक की हत्या कर दो युवक मोटरसाइकिल से उसकी लाश को ठिकाने लगाने जा रहे थे, तभी पुलिस को देखते ही भागने लगे। पुलिस ने दौड़ाया तो एक युवक भागने में कामयाब रहा, जबकि दूसरा पकड़ा गया। पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया है कि दो युवक मोटरसाइकिल पर लाश लाद कर ठिकाने लगाने जा रहे थे। चंदवारा के श्रीराम चौक पर दोनों युवकों को पुलिस ने देख लिया। जैसे ही युवकों को नजर भी पुलिस पर पड़ी, दोनों भागने लगे। पुलिस ने बताया कि मृतक युवक झुमरी तिलैया के देवी मंडप रोड का रहने वाला था।
Jharkhand में 28 जुलाई से रफ्तार पकड़ेगा मानसून। Jharkhand में 28 जुलाई से मानसून के रफ्तार पकड़ने के आसार हैं। इस दौरान राज्य में अच्छी बारिश हो सकती है। ऐसा इसलिए कि बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र अगले 24 घंटे के दौरान बनने की प्रक्रिया में है। यह Jharkhand से होकर गुजरेगा। बता दें कि राज्य में अब तक दो सौ चौंतीस पॉइंट नौ मिलीमीटर बारिश हुई है। यह सामान्य से पैंतालीस फीसदी कम है। गौरतलब है कि 18 जून को निर्धारित समय से एक सप्ताह की देरी से प्रवेश करने वाला मानसून Jharkhand में दस्तक देते ही कमजोर पड़ गया। इसकी वजह से प्रदेश में सामान्य से कम बारिश हुई है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भाग में बनने वाला यह पहला निम्न दबाव क्षेत्र है। Jharkhand को इसका लाभ मिलेगा। वहीं उत्तरी खाड़ी से इसके पश्चिमोत्तर दिशा में बढ़ने की संभावना है। इस कारण इसके Jharkhand से होकर गुजरने की भी संभावना बढ़ गई है। इसके प्रभाव से Jharkhand में 28 जुलाई से बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी। धन्यवाद।